समण दो क्या होता है समण दो समझें आप तरसल ये समण दो एक उसी का रूप है जो बुद्ध ने जब नियम से आदमी भटकता था और सही काम नहीं करता था संग में तो उसको वो कई तरह के दोस लगाते थे ऐसे दोस होते थे जो थोड़े बहुत दूर भी हो जाते थे और ऐसे भी दोस होते थे जिनका दंड पर्मानेंट होता था जिनको पराजित नहीं किया जाता वो ऐपराजित होते थे कि वो हमेशा रहेंगे रहेंगे मैं विने के नियम में बताता हूँ वो एक अलग सब्जेक्ट है मगर यहाँ जो हम बात कर रहे हैं कि अगर हमारा कोई साथी या मैं खुद या कोई भी या बहुत सारे साथी मिलके अगर वीदा पिपल के कंसेप्ट के अगेंश्ट में जाते हैं उनके नियमों को नहीं मानते हैं इंड्यन रूप से काम करते हैं और उससे वीदा पिपल को नुकसान होता है तो उनका और उनके परिवार को यह पूरा वीदा पिपल घोसित करेगा कि यह समन दो ही है समन का मतलब है क्योंकि बुद्ध के समय में दो सब्धुआ करते थे समणा और बम्णा बम्णा जो बाहर के लोग और समणा जो भारत के अपने लोग थे तो हम बाहर वालों के बात नहीं करते है उनका subject तो अलग है इसलिए हम समणा की बात करते है तो यहां के अपने लोगों को जिसने दोही किया है, दोहन किया है यानि कि उनको दोह है, उनके साथ में एटुश्टीज की है या उनका शोशन किया है ऐसा व्यक्ति को हम समण दोही कहेंगे समण दोही का मतलब है कि समणों का दोहन करने वाला और उसके परिवार को समण दो ही परिवार गोशित करेंगे क्योंकि व्यक्ति अपने परिवार के लिए करता है अपने परिवार के लिए चोरी करता है तो उसका दोस उसके परिवार को जाना चाहिए ताकि उस व्यक्ति को मांसिक दोब से डर रहे कि अगर वो संग में, क्योंकि संग को तोड़ना, संग को बिखेरना, संग को बेचना, संग को खराब करना, वीदा पीपिल का नुकसान करना, ये ऐसा दोस है कि इसका छमा नहीं है, क्योंकि इसमें हजारों लाखों लोगों का नुकसान होता है, एक व्यक्ति का नुकसान नह उसको फिर दुबारा कभी संग में नहीं लिया जाएगा, वीदा पीपल में नहीं लिया जाएगा, क्योंकि फिर वो हमारे काम का है नहीं, इसलिए सभी जितने भी काम करने वाले लोग हैं, इस समण दो से बचें, समण दो ही ना बचें, क्योंकि ये ऐसा कलंख है, ये ऐसा कि जिसका आप निराकरण नहीं कर सकते संधु को वीदा पीपिल को घात करने वाला पिट्टी घात करने वाला उसको तोड़ने वाला उसको भंजक करने वाला व्यक्ति अच्छम में होता है उसका च्छमा नहीं है पूरे के पूरे पुराने नियम में भी और आज के अंदर भ लगे ऐसी हम मंगल कामना करते हैं कि सभी काम करेंगे और अच्छा काम करेंगे कोई व्यक्ति अगर काम करने की पोजिशन में नहीं है तो छोड़ सकता है कोई जबज़स्ती नहीं है और जब वो काम करने की पोजिशन में आए तब कर सकता है किसी को कोई मजबूरी आती है तो वो अपनी मजबूरी बता सकता है मगर समण दो ही ना बने क्योंकि समण दो ही बनने से ना के बोल उसका नुकसान होगा उसके बच्चों का उसके परिवार का और बहुत सारे लोगों का नुकसान होता है धन्यवाद कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो रिए्ल रिए्ल यह ? थो कि रिए्ल झाल झाल